आज हम चक्रवृद्धि ब्याज के लिए सूत्र प्राप्त करेंगे। पिछले वीडियो में हमने चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में जाना। चलिए अब चक्रवृद्धि ब्याज के लिए सूत्र ज्ञात करें। मान लीजिए मूलधन P1 दो वर्ष के लिए आर प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से उधार लिया जाता है। चलिए इस पर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। पहले वर्ष के लिए SI1 बराबर P1 गुणा आर गुणा एक बटे सौ बराबर P1 गुणा आर बटे सौ होगा और मिश्रधन A1 बराबर P1 धन SI1 होगा, यानी कि P1 धन P1 गुणा आर बटे सौ बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ होगा। इस तरह से पहले वर्ष के अंत में मिश्रधन होगा A1 बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ। यह मिश्रधन दूसरे वर्ष के लिए मूलधन होगा, यानी P2 बराबर A1 बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ। दूसरे वर्ष के लिए SI2 बराबर P2 गुणा आर बटे सौ है। P2 के लिए हम P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ लिख सकते हैं, इसलिए SI2 बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ गुना आर बटे सौ। इसी के साथ हमें प्राप्त होगा SI2 बराबर P1 गुणा आर बटे सौ गुना कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ और दूसरे वर्ष के अंत में कुल मिश्रधन A2 होगा P2 धन SI2। हम P2 और SI2 के मान इस प्रकार लिखेंगे। यहाँ अगर हम P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ उभयनिष्ठ लेते हैं तो हम लिख सकते हैं A2 बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ गुना कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ यानी कि P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ कोष्ठक की घात दो। हम देखते हैं कि पहले वर्ष के मिश्रधन यानी अमाउंट में एक धन आर बटे सौ की घात एक है, दूसरे वर्ष के मिश्रधन में कोष्ठक की घात दो है। तो क्या अब हम बता सकते हैं अगर हमें तीसरे वर्ष का मिश्रधन ज्ञात करना होगा तो सूत्र क्या बनेगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, सूत्र होगा। इसी तरह हमें समय अवधि n वर्ष के लिए मिश्रधन ज्ञात करना होगा तो हम सूत्र लिख सकते हैं an बराबर P1 कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ कोष्ठक की घात n। साधारणतः इसे ही हम लिख सकते हैं a बराबर p कोष्ठक में एक धन आर बटे सौ कोष्ठक की घात n, जहां p प्रारंभिक मूलधन है और a मिश्रधन है। अब हम समय अवधि के समाप्त होने पर प्राप्त मिश्रधन से पहले वर्ष के मूलधन को घटाकर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कर सकते हैं। CI बराबर ए ऋण पी।
अब मान लीजिए हमने P बराबर पाँच हजार रुपए, R बराबर दस प्रतिशत वार्षिक दर और N बराबर दो वर्ष लेकर चक्रवृद्धि ब्याज प्राप्त करना हो तो यह हम सूत्र के प्रयोग से ज्ञात कर सकते हैं। A बराबर P कोष्ठक में एक धन R बटे सौ कोष्ठक की घात N बराबर पाँच हजार रुपए गुणा कोष्ठक में एक धन दस बटे सौ कोष्ठक की घात दो बराबर छह हजार पचास रुपए। अब सी आई बराबर A ऋण P बराबर छह हजार पचास रुपए ऋण पाँच हजार रुपए बराबर एक हजार पचास रुपए है। इस तरह आप सूत्र से चक्रवृद्धि ब्याज प्राप्त कर सकते हैं। तो आज हमने चक्रवृद्धि ब्याज के लिए सूत्र प्राप्त किया। अगले वीडियो में कुछ उदाहरणों से चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में और अच्छे से जानेंगे।